नमस्कार दोस्तों, मैं गणेश रमादित्य स्वागत करता हूं आपका Competition Community के इस ऑनलाइन प्लेटफॉर्म में। दोस्तों, cg tet के वीडियो लेक्चर के सीरीज में आज हम पढ़ने वाले हैं साइंस के अंतर्गत इलेक्ट्रिसिटी। ये जो है हमारा फिजिक्स का एक इंपॉर्टेंट टॉपिक है। हम यहाँ पर ध्यान रखिएगा, उन बेसिक टॉपिक को लेकर हम चल रहे हैं जो हमारे cg tet के सिलेबस में दिए गए हैं। सामान्यतः हम जो जब हम विद्युत धारा को पढ़ते हैं या विद्युत को पढ़ते हैं तो उसमें बहुत सारी छोटी-छोटी चीज़ें होती हैं जिनको हमको पढ़ना होता है, परंतु हमारा जो cg tet है उसमें वो सारी चीज़ें छूट जाएंगी। ठीक है, हम यहाँ पर फोकस कर रहे हैं अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग। तो इस चीज़ को आप लोग भी विशेष रूप से ध्यान रखिएगा कि हम अपने सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ रहे हैं, ना कि हम अदर एग्जाम के पर्सपेक्टिव में पढ़ रहे हैं। तो चलिए सबसे पहले हम देख लेते हैं, ठीक है, विद्युत धारा के बारे में। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, हम अपने दैनिक जीवन में विद्युत के महत्व को समझते हैं। ध्यान रखिएगा, प्राकृतिक रूप से हम विद्युत को बिजली के चमकने से समझते हैं। ठीक है, वहां पर बहुत अधिक मात्रा में जब बादल में ध्यान रखिएगा वहां पर भी चार्जेस रहते हैं। ठीक है, बिजली जब चमकती है, थंडरिंग जिसको हम कहते हैं, तो उसमें बहुत ही अधिक मात्रा में, ठीक, विद्युत रहता है और वो विद्युत जमीन में, ठीक है, जैसे कड़कता है तो जमीन के माध्यम से चला जाता है या ट्रांसफर हो जाता है। अगर वही विद्युत, ठीक है, किसी व्यक्ति पे गिरता है तो व्यक्ति को क्षति पहुंच जाता है। कहने का मेरा तात्पर्य है, बहुत ही हाई अमाउंट ऑफ चार्जेस जो है थंडरिंग में होता है, अर्थात तड़ित में होता है। बिजली जब चमकती है उसकी बात करता हूं, वो है हमारा एक प्राकृतिक विद्युत। हम जब आते हैं, हम अपने दैनिक जीवन में देखते हैं कि हमारे आसपास जितने यंत्र हैं, जितने उपकरण हैं, ये सारे के सारे यंत्र, सारे के सारे उपकरण किससे संचालित हो रहे हैं? तो वो विद्युत धारा से संचालित हो रहे हैं। तात्पर्य है, ये जो लाइट चल रही है, ये जो हमारा कैमरा चल रहा है, बड़े-बड़े कारखाने चल रहे हैं, ठीक है, ये किससे चल रहे हैं? एसी चल रहा है, टीवी चल रहा है, फ्रिज चल रहा है, ये किससे चल रहा है? ये चल रहा है हमारा इलेक्ट्रिसिटी, अर्थात विद्युत से चल रहा है। कहने का मतलब, वर्तमान समय में अगर हम देखें तो वर्तमान वर्तमान समय में विद्युत की जो उपयोगिता है बहुत ही अधिक हो चुकी है। कारण व्यक्ति जो है, ठीक, विलासी जीवन जी रहा है या अपने आप को सुविधा अनुसार, मतलब सुविधाओं को चाह रहा है, और इसी सुविधाओं के लिए विभिन्न प्रकार के उपकरण की आवश्यकता पड़ती है और उन विभिन्न प्रकार के उपकरणों में विद्युत की आवश्यकता आवश्यकता है। खाना बनाना है, गांव में देखिएगा सिंपल सा एक चूल्हा रहता है, उसमें हम खाना बना लेते हैं, ठीक है, महिलाएं खाना बना लेती हैं। लेकिन शहर में देखिएगा विभिन्न प्रकार के उपकरण हैं, ठीक है, यहाँ पर आपको टोस्ट को टोस्ट करने के लिए टोस्टर अलग से मिलेगा, ठीक, चूल्हा बना मतलब गैस में खाना बनाने के लिए वो अलग से उपकरण है, यानी गैस है, सिलेंडर है, ठीक है। यहाँ पर आप ध्यान रखिए माइक्रोवेव ओवन है, जहाँ पर आप फिर वहाँ पर किसी भी चीज़ को बेक कर सकते हो, बना सकते हो। कहने का तात्पर्य है, ठीक है, विद्युत का जो एरिया है, ठीक है, जहां पर विद्युत का हमारी उपयोगिता बहुत ही व्यापक है। हमारे पास फोन है, किससे चार्ज हो रहा है? बिजली से चार्ज हो रहा है। तो हम चलते हैं अब सीधा सीधा बिजली यानी विद्युत किसे कहते हैं। तो चलिए विद्युत को समझने से पहले हमको एटम को समझना पड़ेगा, ठीक है, ध्यान रखिएगा एटम को। तो सबसे पहले समझिए, एक सिंपल से यहां पर हमने चित्र बनाया है, ठीक है, एटम का है, ठीक है, आप इसको एज्यूम करके चलिए, दिस इज अ, ठीक है, डायग्राम ऑफ एटम, ठीक है। अब ध्यान रखिएगा, कोई भी एक एटम होता है तो इसके जो केंद्रक होता है, ये जो आप केंद्रक देख रहे हैं जो सेंटर में है, ये क्या है हमारा केंद्रक, और इसी सेंटर में जो केंद्रक है, इसी केंद्रक को हम क्या कहते हैं, ध्यान रखिएगा। चलिए भाई, इसी केंद्रक में दो चीजें होती हैं और वो होता है हमारा प्रोटॉन होता है, साथ ही साथ न्यूट्रॉन होता है। यहां पर दिया गया है इस तरफ क्या होता है, प्रोटॉन और न्यूट्रॉन, ये दोनों के दोनों केंद्र में होते हैं। अब परमाणु क्या, पहले इस चीज की चर्चा आप जान रहे हैं, परमाणु जो है सबसे सूक्ष्म अविभाज्य कण होता है, ठीक है, किसी भी पदार्थ का, और उस प्रत्येक पदार्थ में ध्यान रखिएगा उसका भी बेसिक कंपोनेंट है, और वो तीन कंपोनेंट से बना होता है, प्रोटॉन, न्यूट्रॉन और इलेक्ट्रॉन। जो केंद्रक होता है, इस केंद्रक में पाया जाता है प्रोटॉन जो कि धनावेशित होता है, न्यूट्रॉन जिसमें किसी भी प्रकार का आवेशित नहीं होता है, लेकिन ये दोनों जो है केंद्रक में होते हैं। और वो जो इलेक्ट्रॉन होता है वो परिमंडल यानी कि इसके सबसे बाहरी सतह में, ठीक है, घूमता रहता है इलेक्ट्रॉन, और इस इलेक्ट्रॉन के पास होता है हमारा नेगेटिव चार्ज। तो यह समझ में आ गया कि एक ऐसा चीज है, एक ऐसा एटम होता है। एटम का मतलब देखिए, चाहे आप तार ले लीजिए या कोई भी एक धातु ले लीजिए, ठीक, प्रत्येक में एटम्स होते हैं और उस एटम्स में ये तीन कंपोनेंट पाए जाते हैं। अर्थात उसी एटम्स में पॉजिटिव चार्ज भी होता है, नेगेटिव चार्ज भी होता है, और उसमें उसी में न्यूट्रल चार्ज वाला भी हमारा एक कंपोनेंट होता है, ठीक है। तो अब यहाँ पर आप समझ लीजिए, हम विद्युत धारा की बात कर रहे हैं और विद्युत धारा में इसमें सबसे प्रमुख योगदान इस चीज का है। अब यह है कैसे, इस चीज को बताने के लिए मैं यहाँ पर आपको बता रहा हूं। यहां पर एक थेल्स का हम प्रयोग देख लेते हैं, ठीक है। अब वो एटम्स आएंगे यहां पर, ठीक है, थोड़ा हम डेप्थ में जाएंगे, एटम्स को हम लाते हैं, ठीक है। एटम्स को हम कैसे लाएंगे, तो इस चीज को पहले देख लेते हैं, ठीक है, तब वो एटम्स को हम यहां पर कोरिलेट करते हैं। जैसे थेल्स ने एक प्रयोग किया था, इन्होंने ये प्रयोग किया था या ये ऑब्जर्व किया था कि जब कभी भी हम किसी वस्तु पर रगड़ करते हैं, ध्यान रखिएगा, किसी वस्तु पे हम रगड़ करते हैं, ठीक है, तो इससे क्या होता है, उस वस्तु में यह गुण आ जाता है कि वो कोई भी छोटी सी छोटी पार्टिकल को क्या कर ले, अट्रैक्ट कर ले। बचपन में हम करते थे, स्केल को बाल से रगड़ते थे, हम छोटे छोटे पेज के टुकड़े को हम क्या करते थे, सामने ले आते तो खींच आ जाता था, मतलब आकर्षित होके कहां पर चिपक जाता था, स्केल में चिपक जाता था। तो इस प्रकार का ऑब्जर्व किसने प्रयोग किया था, ठीक, थेल्स ने किया था कि किसी भी वस्तु पे जब हम रगड़ करते हैं तो इसमें क्या उत्पन्न हो जाता है, आवेश उत्पन्न हो जाता है। और ये जो आवेश है, ठीक है, अन्य छोटी वस्तुओं को अपनी ओर क्या करती है, आकर्षित करती है। ध्यान रखिएगा, ठीक है, अट्रैक्ट करती है, आकर्षित करती है। तो ये चीजें हैं, है क्या, जब हम मान लीजिए स्केल में हम अपने बाल में उसको रगड़ रहे हैं, ठीक है, तो उस स्केल में चार्ज उत्पन्न हो जा रहा है। जैसे कि ठीक स्केल की बात ही कर लेते हैं, मान लो ये स्केल है, जैसे हमने चार्ज इसको रगड़ा तो यहाँ पर प्लस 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 ऐसे चार्ज यहाँ उत्पन्न हो गया। अब यहाँ पर कोई छोटा छोटा डस्ट का पार्टिकल है, ठीक है, इसके सामने लाएंगे तो ये डस्ट पार्टिकल इसमें जाके चिपक जाता है। ध्यान रखिएगा, ये प्रैक्टिकल चीज है, आप इसको अभी भी कर सकते हो, ठीक है। तो कहने का तात्पर्य है कि कुछ ना कुछ ऐसा चीज इस एलिमेंट में है, इस तत्व में है, ठीक है, जो क्या करता है, इस चीज को आकर्षित करता है। लेकिन पहले तो नहीं कर रहा था, अचानक क्यों आकर्षित किया? जब आप इस पर हम रगड़ करते हैं तो इसमें चार्ज उत्पन्न हो जाता है। ऑलरेडी एटम्स रहते हैं लेकिन वो बॉन्ड रहते हैं, ठीक है, वहां पर चार्जेस जो है एक्टिवेट नहीं रहता, उसको एक सिरा जो है जैसे चुंबक में होता है ना, बद्ध सिरा, ठीक है, वो बद्ध रहता है और कुछ सिरे होते हैं खुले होते हैं, ठीक है। तो वहां पर ध्यान रखिएगा। उसी प्रकार यहां पर भी हम का, बा, बात करें तो ये जो चार्जेस हैं इसको अरेंज हो जाता है, यहां पर ओपन होता है, जिसके कारण ठीक ये किसी भी चीज को अट्रैक्ट करता है, ठीक है। अब आइए, अब जैसे कि हम एटम्स की बात कर रहे थे, अब इसी में एटम्स में जैसे ये मान लीजिए, ठीक है, एक धातु है, अब इस धातु में अरेंज है पूरे इलेक्ट्रॉन इस प्रकार से, इलेक्ट्रॉन इलेक्ट्रॉन की बात कर रहे हैं, ठीक है, क्योंकि बहुत सारे इलेक्ट्रॉन प्रोटॉन बहुत सारे यहाँ एटम्स हैं और उस एटम्स में हमारा काम का है इलेक्ट्रॉन। बिजली प्रवाह के, के लिए इलेक्ट्रॉन की उपयोगिता सबसे अधिक है, इसलिए हमको पढ़ना है किस चीज को, इलेक्ट्रॉन। तो यहाँ पर जो इलेक्ट्रॉन है इस प्रकार से अरेंज है, यानी एटम के अंदर अरेंज है। फिलहाल हम इसको देखते हैं, जैसे यहाँ पर हम पॉजिटिव चार्ज अप्लाई करते हैं, ठीक है, यानी कि इस यहाँ पर धन आवेशित सिरा हम अप्लाई करते हैं, इस प्रकार से बैटरी लगा दिया, इधर धन आवेशित ऋण आवेशित, चूंकि इस, इसमें ऋण आवेश होता है इसलिए आकर्षित होता है किस तरफ, धन आवेशित की तरफ। कहने का तात्पर्य है ये इलेक्ट्रॉन का गमन जो है इस तरफ से इस तरफ होने वाला है, ठीक है। और आपको ये भी बता दूं कि इलेक्ट्रॉन का गमन जिस दिशा में होता है उसके विपरीत दिशा में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। इट मीन्स दैट कि जब इलेक्ट्रॉन्स का गमन इस तरफ होगा तो विद्युत धारा, ध्यान रखिएगा, विद्युत धारा, अब इस विद्युत धारा का प्रवाह इस तरफ होगा। आया समझ में? इस चीज को आप समझ लीजिएगा, इलेक्ट्रॉन के गमन के विपरीत दिशा में विद्युत धारा का प्रवाह होता है, ठीक है। आइए समझिए, कोई भी पार्टिकल्स जो होते हैं, ठीक, उस पार्टिकल्स को, जैसे कि हमने इसको कहा आवेश, क्या कहा आवेश, चार्ज कहा हमने, ठीक। तो कोई भी चार्ज होता है वो तीन टाइप का होता है, प्लस, माइनस और न्यूट्रल। अभी जिसकी चर्चा कर चुके हैं, एक होता है प्लस, एक होता है माइनस, एक होता है न्यूट्रल। तो किसी भी वस्तु में उसमें आवेश रहता है तो उस आवेश को का एसआई मात्रक हम किसको लेते हैं, कूलाम को लेते हैं, जिसे हम सी से डिनोट करते हैं। ध्यान रखिएगा, अब हमने इससे पहले जो एटम को पढ़ा था और यहाँ पर थेल्स था, इन दोनों चीज़ों को जोड़ दिया। यानी कि जब हम इसमें, ठीक है, बैटरी हम नहीं लगा रहे हैं, हम यहाँ पर क्या कर रहे हैं, रबिंग कर रहे हैं। रबिंग करने से क्या हो जा रहा है, ये इलेक्ट्रॉन में यहाँ पर गति उत्पन्न हो जा रही है, ठीक है, विद्युत नहीं बह रहा है, यहाँ पर चार्जेस उत्पन्न हो जाएगा, ध्यान रखिएगा, इस प्रकार से अरेंज हो जाएगा और वो चीज़ें अट्रैक्ट करने का काम करती है, ठीक है। और ये तो मैं आपको मेटल में बताया हूँ, ध्यान रखिएगा, ये मेटल की बात है। चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ते हुए देखते हैं विद्युत धारा, इलेक्ट्रिक करंट क्या है। ठीक, जैसे कि अभी हमने चर्चा किया, इलेक्ट्रॉन के विपरीत दिशा यानी इलेक्ट्रॉन प्रवाह के विपरीत दिशा में, ठीक है, क्या बहती है, ठीक, जैसे इलेक्ट्रॉन का प्रवाह इस तरफ है तो विद्युत धारा का प्रवाह इस तरफ होगा। अब समझिए विद्युत धारा है क्या, आवेश प्रवाह की दर, वही आवेश जिस आवेश की हम बात कर रहे थे, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा कहते हैं हम। कि क्या कहते हैं हम, आवेश प्रवाह की दर को विद्युत धारा के नाम से जाना जाता है। Electricity is the flow of electrons through a conductor, ठीक, तो ये क्या है, फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स है, ठीक। आइए अब हम समझते हैं यहां पर ये जो फ्लो ऑफ इलेक्ट्रॉन्स होते हैं, ठीक है, इस जिसे हम विद्युत धारा कहते हैं, इस विद्युत धारा का मात्रक हम क्या लेते हैं, ठीक, सिंपली हम विद्युत धारा को, ठीक है, आई के नाम से जानते हैं, ये विद्युत धारा आई, कैपिटल आई। अब ध्यान रखिएगा, विद्युत धारा को हम, ठीक है, Q बटे T से हम डिनोट करते हैं, यानी I is equal to Q बटे T, ठीक, समझिएगा, ये समीकरण पूछ सकता है। विद्युत धारा है क्या, इस चीज को समझ चुके हैं, आवेश प्रवाह की दर है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, आवेश प्रवाह की दर को हम क्या कह रहे हैं, विद्युत धारा कह रहे हैं। अर्थात ये जो I है, I is equal to Q बटे T। अब ये जो Q क्या है, ठीक, अब समझिए ये Q क्या है, ये Q आवेश है, इस चीज को समझिए आप, ये Q क्या है, Q जो है आवेश है, और T क्या है, T जो है ये समय है, टाइम है, क्या है, समय, ठीक है। अब समझिए इसका और यूनिट आगे चलते हैं, तो आवेश का हम जब और आगे, ठीक है, अन्वेषण करते हैं, तो आवेश के लिए हम, ठीक है, अभी हमने क्या प्रयुक्त किया था पिछले स्लाइड में, आवेश का मात्रक क्या था, कूलाम, तो इस आवेश का मात्रक क्या हो जाएगा, कूलाम हो जाएगा, समझिएगा इस चीज का। और समय का मात्रक को हम, ठीक है, सेकंड से उपयुक्त करते हैं, सेकंड, ठीक, यानी कि, ठीक है, सी बटे एस। तो अब यहां पर आप समझिएगा, ठीक, सी बटे एस। अब धीरे से इस चीज को समझिए कि आई जो विद्युत धारा है, विद्युत धारा है क्या, आवेश प्रवाह की दर है। तो ये आवेश अर्थात एक निश्चित समय में, ठीक है, जो आवेश का प्रवाह होता है उसे विद्युत धारा कहते हैं। समीकरण के रूप में समझिएगा इस चीज को, ठीक है, किसके रूप में, समीकरण के रूप में यहां पर आपको समझना है, ठीक। तो आपको यहां से ये बातें क्लियर हो जा रही है, इस पूरे से यहां तक को आप ले लीजिए, ठीक है। अर्थात इकाई समय में, ठीक, जिस आवेश का प्रवाह जिस चालक से हो रहा है इसी को हम विद्युत धारा कहते हैं। इकाई समय में आवेश प्रवाह की दर को हम क्या कहते हैं, ठीक है, विद्युत धारा कहते हैं। आगे आइए, इसी का हमने इसका यूनिट लिया कूलाम पर सेकेंड। अगर इस हिसाब से बताया जाए, ठीक, कूलाम पर सेकेंड क्या होता है, जैसे ही ये कूलाम पर सेकेंड कहेंगे इसे ही हम एम्पियर के नाम से जानते हैं। ठीक, क्या एम्पियर, ध्यान रखिएगा, कूलाम पर सेकेंड जैसे आ गया तो ये एम्पियर आ गया। ठीक, एम्पियर भी हमारे एक वैज्ञानिक का नाम था, ध्यान रखिएगा, कूलाम भी एक वैज्ञानिक का नाम था। अब समझिए कि एम्पियर होता क्या है। ठीक है, तो विद्युत धारा का एसआई मात्रक अगर ओवरऑल हम देखें, ठीक, कॉमनली विद्युत धारा को आई के नाम से जान रहे हैं, लेकिन अब हम आपको यह बता दूं कि विद्युत धारा का एसआई मात्रक जो है हम किसे लेते हैं, ठीक है, एम्पियर के नाम से जानते हैं। विद्युत धारा का एसआई मात्रक एम्पियर है, और सामान्यतः हम सामान्य मात्रा में विद्युत धारा को आई के नाम से जानते हैं, ये ठीक है एसआई मात्रक नहीं है। अब एम्पियर के बारे में समझिएगा, जैसे ही हम एम्पियर के बारे में पढ़ेंगे तो फिर हमको यहाँ पर वापस लौट के आना पड़ेगा, अर्थात हम चार्ज को और समय को दोनों को अप्लाई करेंगे। इट मीन्स कि एक एम्पियर होता क्या है, एक एम्पियर होता क्या है, इसको समझिए यहाँ पर। ठीक है, जब किसी विद्युत परिपथ में एक सेकेंड में, यहां पर क्या ले लिया इन्होंने, एक सेकेंड में एक कूलाम, ध्यान रखिएगा, एक कूलाम आवेश का प्रवाह होता है तो उस परिपथ में बहने वाली धारा का मान एक एम्पियर होता है। कहने का मेरा मतलब है, ठीक है, इसको वन बाई हम वन करें, ठीक है, तो हम क्या कहेंगे भाई, एक एम्पियर धारा बह रही है। ठीक, ध्यान रखिएगा, कितना, एक एम्पियर धारा बह रही है। ठीक, अर्थात प्रति सेकेंड यानी एक सेकेंड में एक कूलाम आवेश के प्रवाह को हम एक एम्पियर के नाम से जानते हैं। ठीक है, एग्जाम में अगर आपसे पूछेगा, ठीक, तो ये पूछेगा कि विद्युत धारा किसे कहते हैं, तो आप इस चीज को डिनोट कर सकते हैं। ठीक, एम्पियर किसे कहते हैं, या आपसे विद्युत धारा का ऐसा ही मात्रक पूछेगा तो आप उसको बता सकते हैं। आवेश का मात्रक पूछेगा तो उसको भी आप बता सकते हैं, कूलाम होता है। ठीक, विद्युत का प्रवाह क्यों होता है, तो इलेक्ट्रॉन के कारण होता है। ठीक, जिस दिशा में इलेक्ट्रॉन का गमन होता है उसके विपरीत दिशा में विद्युत धारा का प्रवाह होता है। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हमारा जो सिलेबस में है, ठीक, उस सिलेबस में डायरेक्ट जंप करते हैं और हमारा सिलेबस में सबसे पहली बात विद्युत धारा हमारा हेडिंग है, उसके अंतर्गत सीधा हमारा दिष्ट धारा और अदिष्ट धारा, direct current and indirect current. अब ध्यान रखिएगा दोस्तों, हम अपने दैनिक जीवन की बात कर रहे हैं। दैनिक जीवन में ध्यान रखिएगा, ठीक, बहुत सारे ऐसे उपकरण हैं जो आपको विद्युत से चल रहे हैं, अर्थात जो पावर प्लांट से जो बिजली आ रही है आपके घर तक, ठीक है, आपके मीटर तक, और उस मीटर से जो पूरा कनेक्शन आपके घर में है, तो बहुत सारे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस उससे चलते हैं। लेकिन बहुत सारे ऐसे इलेक्ट्रिक अप्लायंसेस हैं जो बैटरी पे चलते हैं, अर्थात विद्युत धारा जो है दो प्रकार से हो जाएगा, एक हो जाएगा डायरेक्ट करंट होगा और एक होगा इनडायरेक्ट करंट। तो इन्हीं दोनों के बारे में हमको पढ़ना है। तो सबसे पहले हम डायरेक्ट करंट के बारे में पढ़ते हैं। चलिए, क्या होता है डायरेक्ट करंट, अब समझते हैं इसको कुछ इस प्रकार से। यहां पर डायरेक्ट करंट यानी डायरेक्ट करंट अर्थात दिष्ट धारा वह धारा है, समझिएगा, दिष्ट धारा वह धारा है जो सदैव एक ही दिशा में बहती है, वह जिसकी ध्रुवीयता नियत रहती है। कहने का मतलब ये वाला डायग्राम, ठीक, अर्थात इस डायग्राम को जब आप देखें, ठीक है, ये डायग्राम में आप ये देख रहे हैं कि ये एक समय के साथ विद्युत धारा जो है, वोल्ट जो है, नियत रूप से चल रहा है, ठीक, एक नियत दिशा में, इसमें किसी भी प्रकार का फ्लक्चुएशन नहीं हो रहा है, ठीक है। कहने का तात्पर्य हो गया कि दिष्ट धारा वह धारा है जो सदैव एक ही दिशा में बहती है। सामान्य परिभाषा लेके यहां पर मैं आपको बता रहा हूं। यह ऊष्मीय, रासायनिक, चुंबकीय तीनों प्रभाव को दर्शाती है, ठीक। इसकी आवृत्ति जीरो हर्ट्ज होती है। कितनी होती है? जीरो हर्ट्ज। इस चीज को भी आप समझ लीजिए। और यह जो है सेल से प्राप्त होता है, अर्थात डीसी करंट का मतलब हो गया जो हम बैटरी से करंट यूज करते हैं, बैटरी में जो करंट हम यूज करते हैं उस करंट को हम डीसी करंट के नाम से जानते हैं, डायरेक्ट करंट के नाम से जानते हैं, ठीक है। उदाहरण जैसे हाथ घड़ी में जो बैटरी हम यूज करते हैं वो डायरेक्ट करंट का उदाहरण है। टीवी रिमोट, ठीक, दीवार की घड़ी में जो बैटरी डलता है, जो सेल डलता है, वो किस चीज का उदाहरण है, ठीक है, डीसी करंट का उदाहरण है हमारा, ठीक है, ध्यान रखिएगा। मोबाइल बैटरी में भी जो हम देखिए, टीवी रिमोट हो गया, दीवार हो गया, मोबाइल बैटरी हो गया, मोबाइल चार्जर में जो पिन से देखिए एक्चुअली क्या है, ये एग्जांपल मोबाइल बैटरी भी हो गया। अब मोबाइल चार्जर की पिन से भी हम दिष्ट धारा निकलती, यानी कि ठीक है, अगर वो डायरेक्ट करंट होता, मतलब एसी करंट होता, जैसे हमने एसी वाले प्लग में हमने क्या डाला, ठीक, चार्जर के पिन को डाला, लेकिन उसी पिन के हम नीब को टच कर लेते हैं, छूते हैं, लेकिन हमको वहां पर इलेक्ट्रिक करंट फील नहीं होता, क्योंकि वो किस में कन्वर्ट हो चुका है, डीसी में कन्वर्ट हो चुका है। मोबाइल चार्जर की पिन से भी दिष्ट धारा डायरेक्ट करंट निकलती है जो मोबाइल को चार्ज करती है। यानी कि वहां पर कुछ इस प्रकार से उपकरण थे, इस प्रकार से मशीन थे, जिस जिसके माध्यम से वो एसी करंट किस में कन्वर्ट होकर आया, डीसी करंट में आया। समझ में? चलिए अब हम आगे बढ़ते हैं, अब देखते हैं एसी करंट को। तो यहां पर देखिएगा एसी करंट के जिस, चलिए आगे हम उसका भी यहां पर लेके रखे हैं, ठीक, ऐसा नहीं कि यहां नहीं है। चलिए अल्टरनेट करंट, प्रत्यावर्ती धारा, जिसका उपयोग हम लोग करते हैं घर में और इसी से शॉक लगा लगा वाला कांड होता है। कहने का मतलब बिजली का जो झटका हमको लगता है वो एसी करंट से लगता है, ठीक है। चलिए अब हम देखते हैं एसी करंट के बारे में। एसी करंट होता क्या है, ठीक, एसी करंट का मतलब हो गया अल्टरनेट करंट, अर्थात प्रत्यावर्ती धारा, अर्थात वह धारा जो, ठीक है, समय के साथ, या वह धारा जो किसी विद्युत परिपथ में अपनी दिशा बदलती है, उसी को हम क्या कहते हैं, ठीक है, अल्टरनेट करंट कहते हैं। जैसे आप यहां पर देखिए, यहां पर आप देख रहे होंगे, यहां पर कुछ ये वेव टाइप का चल रहा है, अर्थात अल्टर अल्टरनेट करंट सीधे मार्ग में नहीं चलता है, ठीक है, सीधे मार्ग नहीं चलता है, बजाय इसके कि ये इस प्रकार से फ्लो करता है, इसीलिए इस धारा को हम, ठीक है, क्या कहते हैं, प्रत्यावर्ती धारा, अल्टरनेट करंट कहते हैं, ठीक है। अब समझिएगा, ठीक, इसका उपयोगिता समझिएगा, मतलब यहाँ पर परिभाषा में दिशा को याद रखिएगा, ठीक है, दिशा बदलती है, ठीक है, और दिशा नहीं बदलती, ठीक है। अब हम इसका उपयोग देख लेते हैं। उपयोग से सामान्यतः प्रश्न पूछे जाते हैं। किससे पूछे जाते हैं? उपयोग से, ठीक है। जैसे कि हम जब घर में जब जितने भी चीज यूज कर रहे हैं, बल्ब यूज कर रहे हैं, ट्यूबलाइट यूज कर रहे हैं, ये किससे चलते हैं? तो ये एसी करंट से चलते हैं, ठीक है। और इस धारा का उपयोग हम मोटर मोटर चलाने में, सबमर्सिबल पंप चलाने में भी करते हैं, ठीक है, जो सामान्यतः घर में रहते हैं, ठीक। कूलर चलाने में भी आप इसी का करते हैं, फ्रिज चलाने में, एसी चलाने में, टीवी चलाने में, अर्थात आपके घर के जो भी बेसिक इलेक्ट्रॉनिक उपकरण होते हैं उन सभी को चलाने में हम किसका उपयोग करते हैं? तो हम एसी करंट का उपयोग करते हैं, ध्यान रखिएगा, अल्टरनेट करंट का। तो तात्पर्य हो गया कि करंट करंट दो प्रकार से होते हैं। एक करंट वह होता है जो डायरेक्ट होता है, ठीक है, इसमें एक निश्चित दिशा होती है, ध्यान रखिएगा। लेकिन और एक करंट होता है दूसरे प्रकार का, उसमें क्या होता है, ठीक है, वो करंट सीधी सीधी एक दिशा में ना जाके अपनी दिशा को बदलती रहती है, इसीलिए इसको अल्टरनेट के नाम से जाना गया है, ठीक है। चूंकि हमारे सिलेबस में, ठीक है, इसके बेसिक चीज को लेके चलना है, बहुत ज़्यादा डेप्थ में नहीं जाना है, नहीं तो इसके डेप्थ में अगर हम जाएंगे तो हमारा ये जो टॉपिक है वो कंप्लीट हम नहीं कर पाएंगे। तो बेसिक डिफरेंस के साथ, ठीक है, हम एसी और डीसी को हम समझ चुके हैं, ठीक है। एसी करंट और डीसी करंट के बारे में आप जान चुके हैं, तो डीसी करंट और एसी करंट के बारे में ये बेसिक नॉलेज रखते हैं और आगे बढ़ते हैं हम। चलिए, अब हमारा जो है अगला टॉपिक है विद्युत में चालक, कुचालक और अर्धचालक। तो ध्यान रखिएगा, चालक, कुचालक और अर्धचालक को मैं एक ही जगह बता देता हूं, एक ही समय में बता देता हूं। चालक क्या होता है? जैसे कि आप मान लीजिए एक लोहे के टुकड़े को या एक लोहे के रड को अपने हाथ में पकड़े हो, अगर आप इससे क्या करो, ठीक है, किसी भी विद्युत प्रवाह वाले तार में इसको अगर आप लगाओगे ऐसे, तो उससे ठीक विद्युत का प्रवाह होकर आपके पास पहुंचेगा। कहने का मतलब जो भी धातु होते हैं उस धातु से विद्युत का प्रवाह आसानी से होता है, ठीक है, और उसी को हम क्या कहते हैं, सुचालक कहते हैं, ठीक। जिस धातु से, जिस तत्व से, ठीक है, विद्युत का प्रवाह आसानी से हो जाए वह क्या है, सुचालक है। लेकिन अगर मान लीजिए जैसे कि आपने लोहा पकड़ा है, लोहे का रड, अगर आप अपने छत में जाके जो ठीक वायर गया उस पर टच करोगे तो आपको करंट लगेगा, ठीक है, बहुत जबरदस्त करंट लगेगा और बहुत सारे लोग इस प्रकार से मारे भी जाते हैं, ठीक है। बांस के, कच्चे बांस को लेके वो क्या करते हैं, कनेक्शन चेंज करते रहते थे। तो बरसात के समय में बहुत सारी इस प्रकार की घटना या दुर्घटना आपको सुनने में आता होगा। लेकिन अगर मान लीजिए, ठीक है, सामान्यतः देखिएगा, लेकिन वही अगर सूखा बांस हो, सूखा बांस से अगर हम ठीक इस प्रकार के काम करें तो कुछ होगा क्या? बिल्कुल नहीं होगा। क्यों? क्योंकि वहां पर इलेक्ट्रॉन, मतलब ये कहना चाहिए कच्चा बांस में क्या होता है, नमी होता है, अर्थात पानी का सोर्स होता है और उसमें इलेक्ट्रॉन का प्रवाह संभावित है, हो सकता है, ठीक है। या ये कहें कि सूखे बांस में इलेक्ट्रॉन्स नहीं रहते या पानी नहीं रहता है, किसी भी प्रकार का नमी नहीं रहता है, या वहां पर इलेक्ट्रॉन का प्रवाह होने की कोई दशा निर्मित नहीं होती है, इसलिए सूखे बांस या सूखे लकड़ी से हमको करंट का झटका नहीं लगता। और वह क्या है, बैड कंडक्टर है, ठीक है, अर्थात जिसमें ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रॉन के प्रवाह नहीं होता है, उसके बीच में एक आपका गैप रहता है, ठीक है, तो इसके कारण इलेक्ट्रॉन का प्रवाह ना होने के कारण वहां पर करंट हमको नहीं लगता है। और तीसरी चीज ऐसी होती है, ध्यान रखिएगा, ठीक, जिसकी चालकता कुचालक, ठीक है, और सुचालक के बीच की रहती है और उसे ही हम अर्धचालक कहते हैं। अर्धचालक मतलब सामान्य परिस्थिति में वो कुचालक की भांति व्यवहार करता है, परंतु अगर हम उसके दशा में परिवर्तन परिवर्तन कर दें, जैसे कि हम ताप दे दें, ठीक है, हीट कर दें उसको, तो वो जो है उसमें चालकता चालकता आ जाती है, ठीक। इसीलिए अर्धचालक एक ऐसी युक्ति है जिसकी चालकता चालक और कुचालक के बीच की होती है, और इसी चीज को हम पढ़ते हुए आगे बढ़ते हैं। तो ध्यान रखिएगा, चालक, कुचालक, अर्धचालक। चलिए समझते हैं इस चीज को, ठीक है। किसी पदार्थ में विद्युत धारा की प्रवाह उस पदार्थ में उपस्थित मुक्त इलेक्ट्रॉन की संख्या पर निर्भर करती है, जिस चीज की चर्चा हम कर चुके हैं। मुक्त इलेक्ट्रॉन की धारा में प्रवाह के अनुसार पदार्थ तीन प्रकार के होते हैं, चालक, कुचालक, अर्धचालक, कंडक्टर, इंसुलेटर एंड सेमीकंडक्टर। अब देखिएगा, ठीक है, जो इंसुलेटर होते हैं जिसमें किसी भी प्रकार का बिजली नहीं बहता है, ठीक है, जैसे कि मान लीजिए, ठीक है, ये आपका सपोज that यहां पर इलेक्ट्रॉन्स हैं, लेकिन यहां पर एक गैप बन गया है, ठीक है, इसलिए यहां पर क्या हो रहा है, एनर्जी का फ्लो या करंट का फ्लो नहीं हो पा रहा है, ठीक है। सेमीकंडक्टर में भी लगभग इसी प्रकार का होता है, लेकिन गर्मी देने से, ठीक है, यहां पर वो गैप में जो है उस गैप से इलेक्ट्रॉन जंप कर जाता है। लेकिन ध्यान रखिएगा, जो कंडक्टर होता है उसमें ये गैप का अभाव होता है, अर्थात यहां पर इलेक्ट्रॉन का गमन आसानी से हो सकता है। इस चीज को हमको ध्यान में रखना है। कुल मिला के इलेक्ट्रॉन का गमन जो है, ठीक है, जिसमें आसानी से होता है उसको हम कंडक्टर सुचालक कहते हैं, जिसमें नहीं होता है उसको हम इंसुलेटर कुचालक कहते हैं, और जिसमें चालकता दोनों के मध्य की होती है उसे अर्धचालक करते हैं कहते हैं। चलिए अब आगे बढ़ते हुए देखते हैं, सुचालक या चालक किसे कहते हैं। वे पदार्थ जिसमें विद्युत धारा का प्रवाह आसानी से हो जाए उसी को हम सुचालक कहते हैं, ठीक है। क्यों? क्योंकि सुचालक पदार्थ में इलेक्ट्रॉन की संख्या जो है पर्याप्त होती है और ये मुक्त होते हैं, बद्ध नहीं होते, इसमें आने जाने का पर्याप्त साधन रहता है। साधन का मतलब मीन्स ऑफ कम्युनिकेशन, यानी ट्रांसपोर्ट से नहीं है, ठीक है। जैसे चांदी का तार हो गया, तांबे का तार, एल्युमिनियम का तार। चांदी का तार को सबसे अच्छा, ठीक है, सुचालक माना जाता है विद्युत का, ठीक है, लेकिन हम इसको उपयोग तो नहीं कर सकते हैं वहां, क्यों? सबको पता है क्या हो सकता है।
उपयोग देखिएगा, इस प्रकार के देखिएगा, इसका उपयोग, चालक का उपयोग हम विद्युत धारक प्रवाह के लिए एवं विद्युत चलित उपकरणों में करते हैं। ठीक है, हमारे पास जो भी बिजली आ रही है, जिन तारों से आ रही है, घर में जो कनेक्शंस लगे हैं, ठीक है, जितने भी कनेक्शन है और इनमें जो भी तार का यूज किया वो चालक का उदाहरण है। आया समझ में? चलिए, अच्छे सुचालक के गुण क्या है कि चालक का जो प्रतिरोध होता है बहुत कम होता है। ध्यान रखिएगा, प्रतिरोध अर्थात रेजिस्टेंस, ये एक इसका तात्पर्य है जब कभी भी विद्युत धारा का प्रवाह होता है या इलेक्ट्रॉन का गमन होता है तो ऐसा नहीं कि वो एकदम निर्बाध रूप से चल रहा है, कोई वहां पर, ठीक है, किसी प्रकार का अवरोध या प्रतिरोध नहीं है। तो प्रत्येक चालक में किसी न किसी माध्यम से या किसी भी किसी पैमाने से, ठीक है, उस चालक को मतलब उस बिजली बिजली को रोकना या कहना चाहिए उस चालक के प्रवाह में, ठीक है, विघ्न उत्पन्न किया जाता है, उसी को हम प्रतिरोध कहते हैं। ठीक है, ध्यान रखिएगा, जितना अच्छा चालक का मतलब जितना अच्छा शुद्ध रहेगा वो तार, ठीक है, ठीक, सुचालक या चालक की बात करें, जितना अच्छा रहेगा, जितना सुचालक बनेगा, जितना उसमें अशुद्धि की कमी होगी, उतना अच्छे तरीके से वो विद्युत का प्रवाह करेगा। और जैसे ही उसमें कुचालक, कहने कुचालक कह रहा हूं, जैसे ही उसमें अशुद्धि की मात्रा रहती है या बढ़ जाती है तो वही जो सुचालक है क्या करता है, प्रतिरोध उत्पन्न करने लगता है। ठीक, अर्थात जो शुद्ध तार होता है या शुद्ध सुचालक होता है जिसपे प्रतिरोध मतलब जिसमें आ, क्या कहना चाहिए, अशुद्धि की मात्रा कम होती है, तो ऐसे तत्व जो है वो गर्म नहीं होता है या कम होता है। लेकिन अगर जिस तार में या जिस धातु में, ठीक है, पर्याप्त मात्रा में अशुद्धियां हैं, अगर उसमें विद्युत प्रवाह करेंगे तो जल्दी गर्म हो जाता है। और गर्म होने का मतलब है, ठीक है, प्रतिरोध, यानी प्रतिरोध करने से वहां पर उष्मीय ऊर्जा के रूप में उसका कन्वर्जन हो जाता है। तो आया समझ में ये चीज। चालक सस्ता तथा सरलता से उपलब्ध होना चाहिए, ठीक है, गुण के हिसाब से, और चालक मजबूत होने चाहिए, ठीक है। लेकिन ध्यान रखिएगा, ठीक है, हम हंड्रेड परसेंट बहुत अच्छा तरीके से अगर बनाया जाए तो उसमें मजबूती नहीं आता, उसमें किसी न किसी प्रकार का मिश्र धातु को मिलाया जाता ताकि उसकी कठोरता बनी रहे। चलिए आइए, कुचालक क्या होता है? वे पदार्थ जिनमें विद्युत धारा प्रवाहित नहीं होती है। चलिए एक ही लाइन में बता दिया रहे हैं, यहाँ पर विद्युत का प्रवाह नहीं होता, उसे हम अचालक या कुचालक कहते हैं। क्यों? क्योंकि इसमें मुक्त इलेक्ट्रॉन नहीं होते हैं, ठीक, या न के बराबर होते हैं, होते भी हैं तो नेगेजिबल होते हैं, बहुत कम होते हैं, ठीक है, न के बराबर होते हैं। तो इसमें ध्यान रखिएगा विद्युत का प्रवाह नहीं हो सकता। चलिए अब आइए उदाहरण, जैसे रबर, जैसे कि प्लास्टिक, जैसे कि कांच, इनमें मान लीजिए इलेक्ट्रॉन्स है भी, ठीक है, तो बहुत कम मात्रा में, इसलिए ये जो है कुचालक पदार्थ के रूप में जाने जाते हैं, ठीक है। आप क्या है, रबर के, रबर के दस्ताने पहन के, प्लास्टिक के दस्ताने को पहन के तार को पकड़ सकते हैं, आपको करंट नहीं लगेगा। आया समझ में? उपयोग चालक तारों के आवरण बनाने में, जैसे कि ठीक है कॉपर का वायर है और इस कॉपर के वायर को तो हम यहाँ पर घर में इसी प्रकार से वायरिंग नहीं कर सकते। उस कॉपर के वायर में आप देखे होंगे कि एक पतली से लेयर बनी होती है, ठीक है, वही है आपका कुचालक विद्युत रोधी। अर्थात इस प्रकार के रबर प्लास्टिक को हम चालक तारों के आवरण के रूप में प्रयुक्त कर सकते हैं। ठीक है, विद्युत रोधी वस्तुओं के निर्माण में भी हम इसका प्रयुक्त कर सकते हैं। जिस स्थान पे हमको विद्युत का रोधन करना है उस स्थान पे भी हम इसका प्रयुक्त कर सकते हैं। चलिए, कुचालक के गुण क्या होने चाहिए? प्रतिरोध उच्च होना चाहिए, जबरदस्त रेजिस्टेंस होना चाहिए, सस्ता और सरलता से उपलब्ध होना चाहिए। ठीक है, नहीं तो कुचालकता के कारण हमको बहुत ज्यादा खर्चा करना पड़ सकता है। कुचालक पदार्थ मजबूत और जलरोधी होना चाहिए, ये इसके सामान्य गुण हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और हम, हम इस पे देखते हैं तीसरा चीज को, अर्धचालक को। ठीक है, अर्धचालक क्या है? तो वे पदार्थ जिनमें सामान्य परिस्थिति की बात कर रहे हैं, सामान्य परिस्थिति में विद्युत प्रवाह नहीं होता, इस चीज की बात कर लिया। कुचालक की तरह होता है, सामान्य परिस्थिति में उसमें विद्युत प्रवाह नहीं होता है, परंतु तापमान बढ़ाने पे, ठीक है, या उसमें अशुद्धि मिलाने पे, अगर जलीय विलयन है तो, ठीक, ध्यान रखिएगा, ठीक है, अशुद्धि ऐसे भी मिला सकते हैं, अगर धातु भी है तो भी मिला सकते हैं। तापमान बढ़ाने या अशुद्धि मिलाने पर इनकी चालकता जो है बढ़ जाती है और इनमें धारा प्रवाहित होने लगता है, और ऐसे पदार्थ को हम क्या कहते हैं? अर्धचालक पदार्थ कहते हैं, सेमीकंडक्टर कहते हैं। जैसे कंप्यूटर में सिलिकॉन चिप आप नाम सुने होंगे, वो क्या है? सिलिकॉन का आपका कंडक्टर है, सिलिकॉन, जर्मेनियम, ये सभी, ये दो प्रमुख उदाहरण है जो आपसे बार बार पूछा जाता है। ठीक, सिलिकॉन तथा जर्मेनियम, ठीक है, और इसी सिलिकॉन का यूज जो है कंप्यूटर में, ध्यान रखिएगा, कंप्यूटर में चिप बनाने में काम लाया जाता है, C H I P chip. ठीक है, आया समझ में? इसका उपयोग हम इलेक्ट्रॉनिक युक्ति जैसे डायोड में, ट्रांजिस्टर में, एलईडी आदि के निर्माण में हम करते हैं। चलिए, ये हो गया हमारा कंडक्टर, बैड कंडक्टर या इंसुलेटर का है और सेमीकंडक्टर। आते हैं हम अगला पॉइंट पे जो हमारे सिलेबस में दिया गया है, विद्युत सेल। ठीक है, सीधा सीधा हमारा अब हम जंप करते हैं विद्युत सेल में। विद्युत सेल है क्या? ठीक है, आप देखते होंगे कि ठीक है, और टॉर्च में जिस चीज़ का यूज़ करते हैं हम, ठीक, रिमोट में हम यूज़ करते हैं विद्युत सेल का। ठीक, हम पहले वॉकमैन, आपका वॉकमैन चलाते थे गाना सुनने के लिए, आजकल मोबाइल है तो उस वॉकमैन में हम यूज़ करते थे। ठीक है, दीवार घड़ी में हम कुछ बैटरी, छोटे छोटे बैटरी यूज़ करते थे जिसको हम सेल कहते हैं, तो वो है सेल का। तो सेल एक ऐसा उपकरण है, एक ऐसा युक्ति है जिसमें बहुत सारे रसायन भरे होते हैं और वही रासायनिक ऊर्जा जो है, जैसे ही हम सर्किट को पूरा करते हैं अर्थात बटन को दबाते हैं तो वो आपका एक सर्किट पूरा हो जाता है और सर्किट पूरा होने के कारण, ठीक है, उसमें रासायनिक परिवर्तन होता है और उसी रासायनिक परिवर्तन के माध्यम से हमको, ठीक, विद्युत उत्पन्न होता है। अर्थात रासायनिक तत्वों के कारण, ध्यान रखिएगा, विद्युत का उत्पादन किया जाता है और उसी छोटे से उपकरण को हम सेल के नाम से जानते हैं। विद्युत सेल एक ऐसा डिवाइस है जो रासायनिक ऊर्जा ध्यान रखिएगा, जो रासायनिक ऊर्जा अर्थात केमिकल एनर्जी को विद्युत एनर्जी अर्थात इलेक्ट्रिक एनर्जी में बदल देती है। जैसे ही आप टॉर्च को जलाओगे, ठीक है, तो वो केमिकल जो चीजें हैं वो आपको क्या करेगा, ठीक है, विद्युत का प्रवाह करेगा और उस बल्ब को जला देगा, ठीक है। अर्थात रासायनिक ऊर्जा किसमें बदल जाएगा, विद्युत ऊर्जा में बदल जाएगा। और विद्युत सेल केमिकल रिएक्शन के से करंट पैदा कर सकने वाला यंत्र है। सिंपल सा चीज है, उसी चीज का यहाँ पर डिक्टेशन है। इलेक्ट्रिक सेल या बैटरी, ध्यान रखिएगा, इसका आविष्कार का श्रेय वोल्टा को जाता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, किसका, किसको जाता है, वोल्टा को, ठीक है, पूरा नाम आप देख सकते हैं। विद्युत सेल के प्रकार हम सामान्यतः दो लेते हैं, एक होता है प्राइमरी, एक होता है सेकेंडरी, अर्थात प्राथमिक और द्वितीयक सेल। अब हम पढ़ते हैं प्राथमिक और द्वितीयक सेल के बारे में। सेल के बारे में तो आपको पता चल गया, ठीक। तो अब ध्यान रखिएगा, सेल दो प्रकार के होते हैं। कुछ सेल ऐसे होते हैं जैसे रिमोट का सेल, ठीक है, यू हमने यूज किया एक महीना, उसके बाद फेंकना पड़ता है, फिर नया लगाना पड़ता है, फिर उसको एक महीने बाद फिर फेंकना पड़ता है, फिर नया लगाना पड़ता है, ठीक। दीवार की घड़ी में भी इसी प्रकार का है। दीवार की घड़ी में भी हम देखते हैं कि वो एक महीना दो महीना चलने के बाद फिर उस बैटरी को हमको निकाल के फेंकना पड़ता है, फिर नया लगाना पड़ता है। लेकिन कुछ चार्ज, मतलब कुछ ऐसे बैटरी होते हैं, ठीक है, अगर वो डिफ्यूज हो जाता है, अगर उसका चार्जिंग खत्म हो जाता है, तो हम उसको चार्जर पे लगा लेते हैं, ठीक है। जैसे हम लोग वॉकमैन पहले यूज़ करते थे, तो वॉकमैन यूज़ करते तो हम चार्जेबल बैटरी खरीदते थे। तो चार्जेबल बैटरी क्या होता था, उसको हम चार्जर में लगाते हैं, ठीक है, प्लग इन कर लेते हैं, और वो दो घंटा चार घंटा पाँच घंटा बाद चार्ज होता, फिर उसी बैटरी को हम फिर हम अपना, ठीक है, उपयोग में ले लेते हैं। अर्थात बैटरी एक ऐसा होता है, ठीक, जो अपना चार्ज, जो अपनी रासायनिक चीज़ों को खो देने के बाद पुनः चार्ज नहीं होता, उसको फेंकना पड़ता है। और कुछ बैटरी ऐसे होते हैं, ठीक, जिसमें फिर से हम अगर हम एसी करंट देते हैं तो वहाँ पर फिर से एनर्जी जनरेट होता है, ठीक, और फिर वो चार्ज हो जाता है, और जिसका उपयोग हम बार बार करते हैं। ठीक, वही है, पहला वाला है हमारा प्राथमिक सेल, ठीक है, और दूसरा है हमारा द्वितीयक सेल। चलिए, प्राथमिक सेल ऐसा सेल होता है, ठीक, जो एक ही बार यूज किया जा सकता है, जैसे कि घड़ी का सेल, रिमोट का सेल, समझा चुका हूं, ठीक है। रासायनिक पदार्थ जो है पूरी तरीके से रासायनिक ऊर्जा में उपयोग हो जाते हैं और वो खत्म हो जाता है, फिर उसमें हम प्रयुक्त नहीं कर सकते। कुछ इस प्रकार के ही रसायन उसमें होते हैं कि अगर वो अपनी रासायनिक चीज़ों को पूरा तरीके से कंप्लीट कर लिए हैं, ठीक है, तो वो फिर से अब चार्जिंग नहीं होते। लेकिन जो चार्जेबल बैटरी होते हैं उसमें हम इस प्रकार के रसायन का यूज करते हैं, ठीक, जो क्या हो सकता है, ठीक, जिस चीज को हम फिर से चार्ज कर सकते हैं। चलिए अब आइए, ठीक, तीसरा, तो विद्युत धारा बनना बंद हो जाता है। कब बनना बंद हो जाता है? जब हम, ठीक, रासायनिक ऊर्जा इसमें की समाप्त हो जाती है, ठीक है। चलिए, डेनियल सेल, वोल्टीय सेल और लेक्लांसे सेल इसका उदाहरण है। अर्थात प्राथमिक सेल में डेनियल सेल, वोल्टीय सेल और लेक्लांसे सेल का आप नाम ले सकते हैं। अब इसी के बारे में, सेल के बारे में अगर पूछा पूछेगा तो यहाँ पर आपको थोड़ा सा ध्यान देना है कि किसमें क्या क्या चीज मिले होते हैं, ठीक है। जैसे कि हम वोल्टीय सेल को ले लेते हैं, तो ये जो डेनियल सेल है एक प्रकार का वोल्टीय सेल, इस चीज को जान लीजिएगा, ठीक। वोल्टीय सेल का ही एक प्रकार डेनियल सेल है। क्यों? क्योंकि बेसिक चीजें वही है, ठीक है। मतलब इसमें हम जो तत्व मिला रहे हैं या जो आपके एनोड और कैथोड जिस चीज का यूज कर रहे हैं वो सेम रहता है। चलिए देखिएगा क्या होता है। गैल्वेनिक सेल या वोल्टेज सेल एक विद्युत रासायनिक युक्ति है जिसके अंदर होने वाली रेडॉक्स अभिक्रिया के फलस्वरूप हमको विद्युत ऊर्जा प्रदान होती है और दोनों का प्रमुख एक लक्षण होता है लवण सेतु। ठीक है, ध्यान रखिएगा। और इस सेल के अंतर्गत भिन्न, ध्यान रखिएगा, दो भिन्न भिन्न जो माध्यम है या दो भिन्न भिन्न जो तत्व हैं और उन तत्वों के बीच में एक लवण सेतु होता है जिसको हम साल्ट ब्रिज कहते हैं। अर्थात देखिएगा यहाँ पर, ठीक है, वोल्टेज सेल में हम क्या कर रहे हैं, वोल्टेज सेल में हम कर रहे हैं, ठीक, हमने क्या ले लिया, ठीक, हमने जिंक का एक रॉड ले लिया, उसको हमने Z N S O four में डाल दिया एक्वेसियस। चलिए वोल्टेज सेल में हम देख लेते हैं कि यह है क्या। यहां पर ध्यान रखिएगा, जैसे कि यहां पर देखिएगा जिंक सल्फेट का यूज किया गया है, ठीक, यहां पर कॉपर सल्फेट का यूज किया गया है, अर्थात जिंक सल्फेट का द्रव्य विलयन है, यहां पर कॉपर सल्फेट का द्रव्य विलयन है। और इसमें एनोड के रूप में ध्यान रखिएगा, एनोड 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 के रूप में, सॉरी एनोड जो है आपका धन सिरा होता है, ठीक, ये कैथोड है, कैथोड के रूप में आपका, ठीक है, जिंक का और एनोड के रूप में कॉपर का यूज किया है। एनोड का मतलब धन होता है, ध्यान रखिएगा, ऐसा पदार्थ जिसमें धन आवेशित हो उसको एनोड कहते हैं। अब हम इसको क्या करते हैं, ध्यान रखिएगा, ठीक है, इस सारे चीजों को बनाने के बाद, यानी सेम चीज है, ध्यान रखिएगा, यहां पर हम इस प्रकार का उपकरण और बना लेते हैं जिसमें कि दोनों एक दूसरे से मिल जाए, इसी को साल्ट ब्रिज कहते हैं। क्या कहते हैं? साल्ट ब्रिज कहते हैं। यहां पर ध्यान रखिएगा, ठीक है, यहां पर इस प्रकार का मेम्ब्रेन यूज किया गया है, पोरस मेम्ब्रेन यूज किया गया है जिसमें कि ये चीजें आवागमन कर सकती हैं, ठीक है, और ये भी साल्ट ब्रिज का ही काम करता है, ठीक। तो वोल्टेज सेल जो है होते हैं, ठीक, आप ध्यान रखिएगा, बार बार पूछा जाता है वोल्टेज सेल में किन चीजों का प्रयुक्त किया जाता है। तो यहाँ पर, ठीक है, एनोड के रूप में कॉपर का और कैथोड के रूप में, ठीक है, जिंक का यूज होता है। द्रव्य विलयन में ध्यान रखिएगा, ठीक, जिंक सल्फेट और कॉपर सल्फेट का यूज होता है। बताना मुझको यही है कि इसी चीज का यूज होता है, ठीक है, और पूरे प्रोसेस को यहां पर नहीं बताया जा सकता, बस इतना जानिए कि वोल्टेज सेल और डेनियल सेल एक ही प्रकार के हैं। डेनियल सेल जो है वोल्टेज सेल का एक प्रकार है और इसमें, ठीक, साल्ट ब्रिज नामक एक विशेष प्रकार का, ठीक, यंत्र मतलब उपकरण या टूल्स यूज किया जाता है। और किन किन तत्वों का यूज करते हैं ध्यान रखिएगा, कैथोड के रूप में हम कॉपर का, एनोड के रूप में हम जिंक का यूज करते हैं, ठीक है, और द्रव को याद रखिएगा बस, ठीक है। चलिए चलिए अब हम जब बढ़ते हैं आगे और आगे हम देख लेते हैं द्वितीयक सेल। तो सेकेंडरी सेल क्या है? यह सेल एक बार उपयोग किए जाने के बाद पुनः आवेशित हो जाता है। इस चीज की हम चर्चा पहले कर चुके हैं, अर्थात यह रिचार्जेबल है, ठीक है, ध्यान रखिए रिचार्जेबल, ठीक, रिचार्जेबल अर्थात वह बैटरी, ठीक, जिसको एक बार उपयोग कर लें, एक बार प्रयोग कर लें, डिस्चार्ज हो जाता है तो फिर उसको हम चार्ज कर सकते हैं। आप अपने घर में इन्वर्टर देखते हैं, बड़े बड़े इन्वर्टर लगा कर रखे, वो इन्वर्टर डिफ्यूज होने के बाद फिर से चार्ज हो जाता है। ठीक, बहुत सारे ऐसे बैटरीज हैं जिनको आप फिर से चार्ज कर सकते हैं। ठीक है, ये आपके गाड़ी में लगा होता है, बाइक में लगा होता है, कार में लगा होता है, ध्यान रखिएगा, वहां पर भी वो जो बैटरी होता है वो बार बार चार्ज हो जाता है। ठीक, आपके जो गाड़ी में बनने वाले जो एनर्जी उससे वो चार्ज हो जाता है। ठीक है, मोबाइल का बैटरी ध्यान रखिएगा, ये भी चार्ज हो जाता है। ठीक है, और साथ ही साथ हमारा लैपटॉप का बैटरी ये भी चार्ज हो जाता है। ठीक, आजकल इस प्रकार के बैटरी बन रहे हैं कि ये भी आप चार्जेबल बन रहे हैं, नहीं तो पहले घड़ी का जो बैटरी होता था उसको भी हम फेंक सकते थे, लेकिन सोलर उपकरण लगे होते हैं, ध्यान रखिएगा, जिस घड़ी में सोलर उपकरण लगे होते हैं उसके माध्यम से ये बैटरी भी चार्ज हो जाती है। अर्थात यह सेल एक प्रकार, मतलब यह सेल एक बार उपयोग में लाए जाने के बाद पुनः आवेशित हो जाते हैं, ठीक है, और उपयोग के लिए, ठीक है, प्रयुक्त होते हैं। ठीक है, अब आइए द्वितीयक सेल विद्युत ऊर्जा को ध्यान रखिएगा, ये क्या करता है, पहले रासायनिक ऊर्जा में बदल रहा है, ठीक है, यानी विद्युत ऊर्जा को, अर्थात हमने जब इसको करंट दिया तो विद्युत ऊर्जा इसके अंदर आया, अर्थात विद्युत ऊर्जा रासायनिक ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट हो रही है, फिर बाद में इसी रासायनिक ऊर्जा को हम विद्युत ऊर्जा के रूप में कन्वर्ट कर लेते हैं। जैसे ये इन्वर्टर है, इन्वर्टर आपने लगा के रखा है, ठीक, बिजली से कनेक्शन है, बिजली से, ठीक है, अर्थात विद्युत ऊर्जा आती है यहाँ पर रासायनिक ऊर्जा के रूप में परिवर्तित हो जाती है, फिर जब लाइट कट भी जाता है तब यहाँ से बिजली आपको सप्लाई होती है। सेम चीज़ है ये, ठीक है, मोबाइल का बैटरी आपका पूरा डिफ्यूज हो गया, आप उसको चार्जिंग में लगाते हो तो आपको विद्युत ऊर्जा किसमें कन्वर्ट हो रही है, रासायनिक ऊर्जा में कन्वर्ट हो रही है और संचय हो जाती है बिजली का। जब इसको आप फिर से मोबाइल को ऑन करते हो तो फिर वो आपका मोबाइल काम करना चालू करता है, अर्थात वह रासायनिक ऊर्जा फिर से बिजली के मतलब विद्युत ऊर्जा में बनना प्रारंभ हो जाता है। तो ये हमारा द्वितीयक सेल है। चलिए आगे बढ़ते हैं, विद्युत धारा का चुंबकीय प्रभाव, और इसको सबसे पहले खोजा था जर्मन वैज्ञानिक, ठीक, हर्ष ऑस्टेड ने, ध्यान रखिएगा, ऑस्टेड के नाम से आप विशेष विशेष रूप से जानिएगा, इसको ऑस्टेड का प्रयोग के भी हम नाम से जानते हैं। इन्होंने क्या किया था, इन्होंने एक प्रकार का सर्किट बनाया, ध्यान रखिएगा, ठीक है, सर्किट के नीचे में एक चुंबकीय सुई रख दिया और जैसे ही इसमें विद्युत धारा का प्रवाह किया, ठीक, जब धारा का प्रवाह, ध्यान रखिएगा, एक तरफ से हम कर रहे हैं, ठीक है, इस तरफ पहला स्टेप हम ये मानते हैं कि जब हम बैटरी का धन सिरा इस तरफ रखते हैं तो बिजली का प्रवाह इस तरफ से होगा, ठीक है। जब इस प्रकार से प्रवाह हो रहा था तो ये जो चुंबकीय सुई विक्षेपित हो जा रही थी, आकर्षित हो जा रही थी इस कुंडली की ओर, ठीक है। जब हमने बैटरी को कन्वर्ट कर दिया, बदल दिया भाई, धन सिरा को इस तरफ कर दिया, अर्थात ठीक है विद्युत धारा इस प्रकार से बह रही है, तो हमने देखा कि इसका ये जो ये वाला सिरा ये आकर्षित हो गया, कहने का तात्पर्य यह है कि जब किसी भी परिपथ में विद्युत धारा का प्रवाह होता है तो उसके कारण ठीक चुंबकीय गुण उत्पन्न होता है, अर्थात चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न होता है। कहने का मतलब है जब किसी चालक तार में विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, ध्यान रखिएगा, विद्युत धारा प्रवाहित की जाती है, ठीक है, जाती की जाती है, तो उसके चारों ओर चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाते हैं और इसी घटना को विद्युत चुंबकीय प्रभाव कहते हैं। ध्यान रखिएगा, विद्युत चुंबकीय प्रभाव अर्थात विद्युत के माध्यम से चुंबकीय गुण का उत्पन्न किया जाना। कहने का तात्पर्य है जब किसी भी परिपथ में किसी भी चालक में हम विद्युत का प्रवाह उत्पन्न करते हैं तो उस चालक के आसपास के क्षेत्र में चुंबकीय गुण उत्पन्न हो जाता है और इसी चीज को हम विद्युत चुंबकीय प्रभाव के नाम से जानते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं, आगे बढ़ के देखते हैं विद्युत चुंबकीय प्रेरण। ठीक है, ये क्या है, इसकी खोज जो है फैराडे ने किया, जस्ट अपोजिट है हमारा उस वाले सिद्धांत में। ठीक है, जैसे कि यहां पर ध्यान रखिएगा, बिजली से, ठीक है, बिजली के प्रवाह से हमको चुंबकीय गुण उत्पन्न हो रहा था, तो ये इन्होंने क्या हुआ, इसी चीज से सीख लेकर, ठीक, फैराडे ने यह कहा, ठीक, कि जब किसी चालक तार में विद्युत धारा हम प्रवाहित कर रहे हैं, जैसे कि अभी हमने किया था, जब किसी चालक तार में हम विद्युत धारा क्या कर रहे हैं, प्रवाहित कर रहे हैं, आया समझ में, इस प्रकार से विद्युत धारा प्रवाहित कर रहे हैं, तो यहां पर जो चुंबकीय सुई है, ठीक, जो चुंबकीय सुई है इसमें विक्षेप उत्पन्न हो रहा था। कहने का मतलब, ठीक, जब हम विद्युत मतलब जब हम चालक तार में विद्युत धारा का प्रवाह करते हैं तो चुंबकीय क्षेत्र उत्पन्न हो जाता है। तो इन्होंने जस्ट इसका अपोजिट रूप से, ठीक है, एप्लीकेशन चालू किया। इन्होंने क्या कहा, चुंबकीय क्षेत्र, ध्यान रखिएगा, चालक तार रखने पर, यानी चुंबकीय क्षेत्र में चालक तार रखने पर उसमें भी हम विद्युत प्रवाहित कर सकते हैं। अर्थात एक इस प्रकार का नॉर्थ पोल और इस प्रकार का साउथ पोल, यानी चुंबक रख दीजिए और बीच में इस प्रकार से आप कुंडली बना दीजिए और दोनों में से किसी एक चीज को रोटेट कीजिए, जिसके कारण क्या होगा, ठीक, इस तार में, ठीक, विद्युत का प्रवाह होगा। इस चीज को आप स्टोर कर लीजिए और इसी से हमारे जो विद्युत मोटर हैं वे बने। विद्युत मोटर मतलब आपका जनरेटर की बात कर रहा हूं, जनरेटर बना है, ठीक है। तो इस चीज को आप समझिएगा, ठीक, हम आगे बढ़ते हैं और इन्हीं के इसी प्रयोग से हमारे पास विद्युत मोटर का जो कंसेप्ट है वो आया। आया समझ में, ठीक है। विद्युत मोटर का मतलब देखिएगा, विद्युत मोटर क्या करता है, ठीक, हम यहाँ पर दो चीजें हैं, एक है चुंबकीय क्षेत्र और एक है आपका ये कुंडलिनी, ठीक, दोनों में से हम किसी भी एक चीज को घुमाना है हमको, ध्यान रखिएगा, ठीक, जिसमें कि क्या होता है, ठीक, दूसरे क्षेत्र में, ठीक, आपका विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है। जैसे कि मान लीजिए, ठीक, अगर हम यहाँ पर, जैसे आप उदाहरण बता रहे हैं, जैसे मोटर में क्या होता है, ठीक, यहाँ पर हम आवेश का प्रवाह कर रहे हैं तो ये आवेश का प्रवाह होगा तो ये घूमेगा, ठीक है, बिजली से घूमेगा, ठीक, जिसके बिजली से घूमने के कारण इसी मोटर का यूज, यूज हम पंखे में करते हैं और उसी प-, मोटर के यूज हम वॉशिंग मशीन में करते हैं। जहां भी रोटेशनल चीजें हैं, ठीक, उस प्रकार का चीज विद्युत मोटर में ये वाला सिद्धांत लागू होता है। ठीक है, ध्यान रखिएगा। ठीक है, कौन सा? विद्युत मोटर में। चलिए इसी प्रकार से हम देख लेते हैं, जब चुंबकीय क्षेत्र, जैसे ये नॉर्थ पोल है, ठीक है, ये नो, चलिए साउथ बना दिया हूं, और ये नॉर्थ पोल है, ठीक है, अगर इसी के बीच में अगर यहाँ पर कुंडली हम बना दिए, ठीक है, तार का, ठीक, और दोनों में से किसी एक को हम घुमाएं, ठीक, तो हम क्या कर सकते हैं, जैसे हम चुंबकीय क्षेत्र को रख दिए, देखिए चुंबकीय क्षेत्र में चालक तार रखने से तो नहीं होने वाला, केवल चुंबकीय क्षेत्र में चालक तार को हम रख देंगे तो यहाँ विद्युत उत्पन्न हो जाए ऐसा नहीं हो सकता, हमको रोटेट करना पड़ेगा किसी न किसी एक चीज को। तो ध्यान रखिएगा, सपोज that हमने इस चुंबक को ही रोटेट कर दिया, तो ध्यान रखिएगा चुंबक को रोटेट करने से यहाँ पर करंट का फ्लो हो जाएगा। ठीक है, ये कौन कह रहा है, ये कह रहा है फैराडे कह रहा है कि दोनों, मतलब एक चुंबक, या तो मान दो चीजें, या तो हम इसको स्थिर रख दें चुंबक को और इस कुंडली को किसी न किसी माध्यम से घुमाएं, तो जिसके कारण क्या होगा, ठीक, इसमें इलेक्ट्रिक करंट का फ्लो हो जाएगा। ठीक है, चलिए अब आगे बढ़ते हैं और आगे बढ़ते हुए हम, ठीक है, फ्लेमिंग के दाएं हाथ और बाएं हाथ का नियम को देख लेते हैं, जो कि हमारे मोटर में काम आने वाला है। अभी हमने ये चीज देखा, अब इसी चीज का थोड़ा एप्लीकेशन हम आगे जाके देखेंगे। चलिए, बाएं हाथ का नियम, फ्लेमिंग का बाएं हाथ का नियम ये कहता है कि आप जो है आप तीन, तीनों उंगलियों को इस प्रकार परपेंडिकुलर शेप में, ठीक है, ध्यान रखिए, रखिए कि सब जो है एक दूसरे के 90 डिग्री में रहे। ये अंगूठा सीधा है तो ये आपका इस तरफ रहे 90 डिग्री में, ये है तो इसका 90 डिग्री में, या आपका मध्यमा उंगली रहे, तर्जनी, मध्यमा और अंगूठा। आया समझ में? जब इस प्रकार रखेंगे, ठीक है, ठीक, तीन क्षेत्र की बात कर रहे हैं। पहला ये है आपका जो उंगली है ये वाला, ठीक, तो ये जो है हमारा दर्शाएगा, हमारा किस चीज को दर्शाएगा भाई, ठीक, ये हमारा चुंबकीय क्षेत्र को दर्शाएगा, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र। और ये जो बीच वाली उंगली है ये हमारे करंट की दिशा को दर्शाएगी, बीच वाली उंगली करंट, ठीक, ये सामने वाली उंगली जिससे हम उंगली दिखाते हैं, ठीक है, जिसको हम क्या कहते हैं, तर्जनी कहते हैं, ठीक, ये उंगली फोर फिंगर, ध्यान रखिएगा, ये उंगली हमको दर्शाएगा किस चीज को, ठीक है, चुंबकीय क्षेत्र को। तो ये जो आपका अंगूठा है ये दर्शाएगा आपके मोशन को, किसको, मोशन को, गति को। जस्ट अपोजिट कर लीजिए, ठीक है, सेम चीज राइट हैंड में, ठीक, वही चीज यहां पर है। ये आपको मैग्नेटिक फील्ड को दर्शाएगा, ये इलेक्ट्रिक फील्ड को दर्शाएगा, तो ये मोशन को दर्शाएगा। अब आइए हमारा इसका उपयोग कहाँ है, ठीक, ये है हमारा एक मोटर, इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक है। जब हम समझिए इलेक्ट्रिक मोटर, जैसे ही ये देखिए एक चुंबक है नॉर्थ पोल और साउथ पोल, ठीक, चुंबक के हमने दो ध्रुव स्थापित किए, एक नॉर्थ और एक साउथ, ठीक, हमने इसमें करंट दिया, तो जब करंट का फ्लो हो रहा है, जैसे कि करंट का फ्लो आई मतलब विद्युत आवेश का प्रवाह इस दिशा में हो रहा है, ध्यान रखिएगा, दिशा याद रखिएगा, ठीक, इस दिशा में प्रवाह हो रहा है। अब यहां पर मैं आपको ये वाला लॉ लागू करता हूं, ठीक है, लेफ्ट हैंड उठाया आपने इस प्रकार से, अब आइए यहाँ पर, ठीक, कैसे हम अपने हाथ को संयोजित करना है, ठीक है। करंट का दिशा ये है, ठीक, ये आपका चुंबकीय क्षेत्र है, इधर चुंबक है और इधर चुंबक। तो हमने बताया था कि ये जो उंगली है, ठीक, ये मैग्नेटिक फील्ड को डिनोट कर रही है, ठीक, अर्थात ये चुंबकीय क्षेत्र को बता रही है, चुंबकीय क्षेत्र को। तो इस उंगली को आप चुंबकीय क्षेत्र के समानांतर रखिए, इस प्रकार से रख दिया आपने, ठीक। दूसरा है ये जो आपका मध्यमा उंगली है, ये करंट को, करंट के डायरेक्शन को दिखा रही है, ठीक, और करंट का डायरेक्शन कुछ इस प्रकार से है, ठीक, ये करंट जो है इस प्रकार से जा रहा है, ये चुंबकीय क्षेत्र। तब अब जिस स्थिति में जिस प्रकार से ये उपकरण बना है, ठीक है, जब हम इलेक्ट्रिसिटी हम इसमें प्रोवाइड करते हैं, जब देते हैं, ठीक है, और हमने अपनी उंगली का संयोजन इस प्रकार से रखा है कि ये हमारा जो उंगली है चुंबकीय क्षेत्र में है, ठीक, फोर फिंगर, और जो मिडिल फिंगर है वो हमारे इलेक्ट्रिक प्रवाह, आई के प्रवाह, विद्युत आवेश के प्रवाह के दिशा में है, तो फोर्स हमेशा ऊपर की ओर लगेगा, एफ ऊपर की ओर लगेगा, दिख रहा है, एफ कहाँ लगेगा, ऊपर की ओर लगेगा, भले ऐसा है, इसको हमने ऐसा कर लिया, ठीक है, अर्थात ये जो है इस प्रकार से रोटेट होना चालू कर देता है। ध्यान रखिएगा क्या होता है, रोटेट। अब इसी में आप इधर आटा चक्की फंसा के रखिए, ठीक है, या उधर पंखे का ब्लेड फंसा के रखिए, या वहां पर आप, ठीक है, मिक्सी को फंसा के रखिए, तो जितने भी चीज है रोटेटिंग चीज, रोटेशन वाले, जैसे कि आप वॉशिंग मशीन है, वॉशिंग मशीन सेम चीज, यही मोटर लगा है, ठीक, कहने का तात्पर्य है, ठीक है, प्रोसेस वही है, चुंबकीय चीजें हैं, ठीक, देखिए पंखा में भी वही होता है, चुंबकीय चीज होता है, ठीक, वहां पर भी यही प्रकार के उपकरण लगे होते हैं। कहने का तात्पर्य है ये मोशन होगा और कंटिन्यू होगा, ठीक है, तो ये इसी के कारण ये फ्लेमिंग का नियम यहीं पर अप्लाई होता है। जब आपका एक तरफ आपका चुंबकीय क्षेत्र हो, उसके परपेंडिकुलर आपका 90 डिग्री में अगर आपका इलेक्ट्रिसिटी बह रहा है, तो जो फोर्स है वो हमेशा फोर्स जो है ऊपर की ओर लगेगा, और ये जो कुंडली है इस तरफ घूमेगा, कहने का मतलब इस प्रकार से रोटेट होगा, ठीक है। जैसे कि मान लीजिए, ठीक, एक फोन है, जैसे ये एक फोन है, ठीक है, ये इस प्रकार से है, ठीक, ये एक इलेक्ट्रिक का करंट इधर जा रहा है, करंट इधर से आ रहा है, ठीक, तो इसका दिशा इस प्रकार से होगा, इस प्रकार से ये रोटेट करेगा, इस प्रकार से इस दोनों चुंबक के बीच में। अब यहीं से आप एक रॉड निकाल के उससे आप, ठीक है, हॉलर मिल चलाइए, धान कूटने का मशीन चलाइए, आटा पीसने का मशीन चलाइए, पंखा चलाइए, मिक्सी चलाइए, या और किसी भी उपकरण को चला सकते हैं। तो ये है हमारा इलेक्ट्रिक मोटर, ठीक, जनरेटर नहीं, ध्यान रखिएगा, इलेक्ट्रिक जनरेट करने का अलग है, ठीक है, और उतना यहाँ पर इस कम समय वाले लेक्चर में उतना समय नहीं है कि हम सारी चीज़ों को उतना डिटेल में देख सके। हमारा अगला टॉपिक है ऊष्मीय प्रभाव, ठीक है, किस चीज़ का, विद्युत का ऊष्मीय प्रभाव। तो सामान्यतः यह देखा गया है दोस्तों कि जब किसी भी कंडक्टर में अगर इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह हो रहा है, इलेक्ट्रॉनिक कर रहा हूं, इलेक्ट्रिसिटी का प्रवाह हो रहा है, तो इसमें हम गर्मी उत्पन्न होता हुआ देखते हैं। इसी को हम, इसी चीज़ का यूज हम बहुत सारे हम ठीक डेली अप्लायंसेज में करते हैं जो हमारे दैनिक जीवन के चीज़ों में होता है। और ये गुण तब आता है ठीक जब इसमें प्रतिरोध उत्पन्न होता है, ठीक है, अर्थात इलेक्ट्रिक तो जाने का प्रयास कर रहा है लेकिन इस प्रतिरोध के कारण रुक जा रहा है, रुक जा रहा है, और इसी रुकने के कारण गर्मी उत्पन्न होता है, और उसी गर्मी को हम इलेक्ट्रिक प्रेस के माध्यम से यूज करते हैं, गीजर में ध्यान रखिएगा, आप यह कहें वाटर हीटर के रूप में यूज करते हैं, ठीक है, यानी विद्युत ऊर्जा से हम क्या बना रहे हैं, ठीक, उसमें प्रभाव उत्पन्न कर रहे हैं गर्मी, ठीक, या आप इलेक्ट्रिक हीटर की बात कर लें या खाना बनाने का हीटर, ये सारी चीजें जो आपके विद्युत धारा के माध्यम से उसमें गुण पर प्रदर्शित कर रही है, वो सारे के सारे इसी मतलब इसी थ्योरी पे बेस्ड है। कहने का मतलब चालक का प्रतिरोध, ध्यान रखिएगा, चालक का प्रतिरोध धारा बहने में रुकावट डालता है, जिससे गतिशील इलेक्ट्रॉन निरंतर चालक के परमाणुओं से टकराते हैं और इस प्रक्रिया में अपनी ऊर्जा चालक के परमाणुओं को स्थानांतरित कर देते हैं और इसके कारण चालक में ताप बढ़ जाता है और चालक के ताप बढ़ने की इस घटना को विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। अर्थात विद्युत धारा देने के कारण उसमें ऊष्मा का गुण आ गया, गर्म हो गया, प्रेस कर लो यार, ठीक है, आयरन कर लो आप, ठीक है, उसी गर्म के कारण उसी को पानी में डाल दीजिए आप, ठीक है, आपका पानी भी गर्म हो जाएगा, गर्म हो जाएगा। उसी को, उसी उपकरण को आप, आप, अ, क्या कहते हैं, किचन में हीटर बना, मतलब हीटर बना, जो हीटर में हम खाना बनाते हैं उसके रूप में आप यूज कर लीजिए। यानी कि इलेक्ट्रिसिटी से अगर हीटर बनाना है तो इसका तात्पर्य है विद्युत का ये ऊष्मीय प्रभाव है। चलिए उदाहरण पढ़ लेते हैं, ठीक, और इसी ऊष्मा को हम विद्युत ऊष्मा कहते हैं, और कुछ नहीं है। यही जो है, ठीक है, विद्युत के माध्यम से जो ऊष्मा का जनरेशन होता है इसी को हम क्या कहते हैं, विद्युत ऊष्मा कहते हैं, ठीक है। जब किसी तार के, तार को गर्म किया जाता है तो उससे होकर विद्युत धारा बहने लगती है, ठीक, बहती है। अतः उसमें, अतः ऊष्मा विद्युत में किसी तार को गर्म करने से उसमें प्रवाहित विद्युत धारा का अध्ययन किया जाता है। सेम चीज है, इतना आपको जानने की जरूरत नहीं है। कहने का मतलब ये इसी चीज को डिनोट कर रहा है कि किसी भी धातु में या किसी भी चालक में जब हम विद्युत प्रवाह करते हैं तो उसके कारण, ध्यान रखिएगा, प्रतिरोध के कारण इसमें, ठीक, उसमें गुण उत्पन्न हो जाते हैं और इसी उसमें गुण को हम विभिन्न प्रकार से यूज करते हैं और इसी उष्मा को विद्युत ऊष्मा के नाम से जानते हैं। चलिए अगला है सीबेक प्रभाव, बहुत इंपॉर्टेंट है, ध्यान रखिएगा, ठीक। इस सीबेक प्रभाव को समझिए। जब दो भिन्न भिन्न पदार्थ के तार को हम यूज कर रहे हैं, एक तरफ हमने इस प्रकार का तार ले लिया, ठीक, अब दूसरे तरफ हमने दूसरे प्रकार का तार ले लिया, समझ में आया, ठीक। जब सीबेक ने क्या किया, ठीक, सीबेक ने दो भिन्न भिन्न पदार्थों के तार को उनके दोनों सिरों को अलग अलग मिलाकर, ठीक, दो जंक्शन बना दिए, अलग अलग मिला के दो जंक्शन बना दिए। जंक्शनों के ताप के अंतर होने के कारण, अगर ध्यान रखिएगा, इन दोनों अलग अलग धातु के जो अलग अलग तार है, ठीक, इन दोनों में ताप का अंतर होने के कारण इससे क्या होती है सामान्यता, ये देखा गया कि विद्युत धारा प्रवाहित हो रही। कहने का मतलब दो अलग अलग धातु के तार को दो अलग अलग स्थानों से जोड़ दिए हैं हम, ठीक है, ध्यान रखिएगा ना यहाँ पर, ठीक, दो भिन्न भिन्न पदार्थों के तार को उसके दो सिरे, ठीक है, अलग अलग मिलाकर हमने दो जंक्शन बना लिया, इस तरफ भी जोड़ दिए, इस तरफ भी जोड़ दिए।
अगर इसमें ताप में अंतर पाया जा रहा है, ठीक है, तो इसी तापांतर के कारण क्या होता है, इसी, ठीक है, धातु में, इसमें क्या, इस सर्किट में या इसमें कहना चाहिए इस धातु में, ठीक है, इन दो अलग अलग तारों में विद्युत धारा का प्रवाह हो जाता है और उसे ही हम सीबेक प्रवाह कहते हैं। इस प्रकार बहने वाली विद्युत धारा को ऊष्मा विद्युत धारा कहते हैं, क्योंकि इसमें ऊष्मा के कारण यानी तापांतर के कारण विद्युत धारा का प्रवाह हो रहा है, इसलिए इस इस उपकरण को, इस या इस विद्युत धारा को क्या कहते हैं, ऊष्मा विद्युत धारा, अर्थात ऊष्मा के कारण उत्पन्न विद्युत धारा सीबेक प्रभाव को दर्शाता है। ठीक है, इस विद्युत वाहक बल के कारण ऊष्मा जो है विद्युत धारा बहती है और उसे, ठीक है, ऊष्मा विद्युत वाहक बल या थर्मो इलेक्ट्रोमोटिव फोर्स कहते हैं। ठीक है, इतना जानने की जरूरत नहीं, यहां तक आप जान लीजिए सीबेक प्रभाव है क्या। दो अलग अलग तार को लीजिए, दोनों अलग अलग तार को अलग अलग प्रकार से आप जोड़ दीजिए। जोड़ने के बाद दोनों में अलग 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 तरीके से गर्मी अगर है, मान लीजिए अलग अलग माध्यम में है, माध्यम नहीं, अगर ये समझे कि दोनों में अलग अलग प्रकार की गर्मी है, यानी दोनों में अगर किसी भी प्रकार का तापांतर है तो जिसके कारण, उसी तापांतर के कारण हम उसमें से हम ये देखते हैं सामान्यतः कि उसमें विद्युत धारा का प्रवाह होने लगता है और वो उस प्रकार का प्रभाव को हम सीबेक प्रभाव कहते हैं। अब हम आ जाते हैं, ठीक, उसमें प्रभाव पर आधारित इस चीज़ को देखिएगा। हीटर, हीटर क्या है, नाइक्रोम का बना होता है। विद्युत धारा के उसमें प्रभाव का उपयोग हम घरेलू उपकरण में करते हैं, जैसे विद्युत हीटर, विद्युत प्रेस, बल्ब हो गया, ट्यूबलाइट हो गया। ठीक है, विद्युत प्रवाह करने से वहां पर देखिएगा लाइट बन रहा है, जैसे टंगस्टन का जो बल्ब होता है वो काफी तेज जलने लगता है, क्योंकि उसमें प्रतिरोध के कारण वो जो है उष्मा उसमें उत्पन्न होती है और वो लाइट के रूप में इमिशन होता है। एक एक करके पढ़ते हैं, पहले विद्युत हीटर को पढ़ते हैं। इसमें हम मिश्र धातु का यूज करते हैं, नाइक्रोम का, अर्थात निकल और क्रोमियम का मिश्र धातु, और इसको हम हीटर में इस प्रकार से लगा देते हैं। जब हम इसमें करंट का फ्लो करते हैं, ध्यान रखिएगा प्लस माइनस करंट का फ्लो करते हैं, तो इसमें प्रतिरोध के कारण, ठीक है, ये गर्म हो जाता है, गर्म के कारण इसमें से उष्मा निकलती है और ये हमारा इलेक्ट्रिक हीटर के रूप में काम आता है। ठीक, और ध्यान रखिएगा अत्यधिक प्रतिरोध के कारण इसका तापमान बढ़ जाता है और इसी तापमान का उपयोग हम खाना बनाने में करते हैं। ठीक है, बाकी चीजें यहाँ पर है, जैसे कि अत्यधिक प्रतिरोध होने के कारण इसमें विद्युत धारा गुजर जाती, मतलब विद्युत धारा गुजारी जाती है, तो यह जो है क्या हो जाता है, लाल तप्त हो जाता है और अत्यधिक उष्मा देने लगता है। ठीक है, लाल तप्त अवस्था में, ठीक, तार का ताप 800 डिग्री सेल्सियस से 1000 डिग्री सेल्सियस तक होता है। ठीक है, और अच्छे हीटर के एलिमेंट या कहना चाहिए फिलामेंट कहना चाहिए, ठीक, अच्छे हीटर के फिलामेंट का प्रतिरोधकता अधिक होगी, जितना ज़्यादा प्रतिरोध होगा उतना ज़्यादा मात्रा में गर्मी उत्पन्न करेगा। ठीक है, चाहे रूम हीटर ले लीजिए, ठीक है, गर्मी ठंडे के समय में आप रूम हीटर के यूज़ करते हैं, ठीक है, घर के अंदर में हम उसका यूज़ करते हैं, सिंगल कॉइल डबल कॉइल होता है, ठीक है, तो उससे भी हमको उष्मा मिलता है। कहने का मतलब विद्युत के माध्यम से प्रतिरोधकता के कारण, ध्यान रखिएगा, ठीक है, किसी भी तार का तप्त हो जाना, गर्म हो जाना, जिसके कारण उष्मा का, ठीक है, प्रसार होता है। इसी चीज को हम क्या कहते हैं, ठीक है, विद्युत धारा का ऊष्मीय प्रभाव कहते हैं। अगला है इलेक्ट्रिक हीटर। ये ध्यान रखिएगा इलेक्ट्रिक हीटर है। इलेक्ट्रिक हीटर का ये आपका रब आपका आंतरिक डायग्राम है, ठीक। यहाँ पर जब ये आपके टर्मिनल्स हैं, आपके पॉजिटिव और जो आपके माइनस आपके जो टर्मिनल्स, ये जो है कुंडली से गुजरे होते हैं। कुंडली का मतलब यहाँ पर, ठीक है, बहुत सारे इस प्रकार से, ठीक, तार के प्रभाव होते हैं और इसकी प्रतिरोधकता क्या होती है, ठीक, ये प्रतिरोध का ही काम करते हैं। ये क्या काम करते हैं, प्रतिरोध का काम करते हैं। जब धारा आती है तो ये उसको प्रतिरोध करते हैं, जाने से मना करते हैं, अलाउ नहीं करते, जिसके कारण ये पूरा उपकरण जो है, पहले तो ये मैं बता दूं ये कॉइल गर्म हो जाता है, जिसके कारण इस कॉइल से सटा हुआ नीचे का जो पार्ट है, ठीक है, प्रेस का जो नीचे का पार्ट वो गर्म हो जाता है। अब हम उसका यूज़, ठीक है, इलेक्ट्रिक प्रेस के रूप में कर लेते हैं। ये यही सारी चीज़ों का उल्लेख यही है, कंसेप्ट वही है। चलिए आइए आगे बढ़ते हैं, ठीक है। इलेक्ट्रिक बल्ब में भी सेम कंसेप्ट है, ठीक है। यहाँ पर ध्यान रखिएगा, ठीक है, विद्युत बल्ब का आविष्कार जो है, ठीक, सबको पता है कि थॉमस एल्वा एडिसन ने किया था। और यहाँ पर हम टंगस्टन धातु का फिलामेंट का यूज कर रहे हैं। जब इसमें से विद्युत का प्रवाह किया जाता है, ठीक है, तो ये फिलामेंट जो है प्रतिरोध के कारण क्या हो जाता है, लाल हो जाता है, या कहें हम पीला हो जाता है, ठीक है। लाल के बजाय हम कहें सामान्यतः क्या दिखता है, पीला दिखने लगता है, ठीक है। अर्थात यहाँ से आप आप इसको टच नहीं कर सकते हो, इतना गर्म हो जाता है, ठीक है। इसमें अक्रिय गैसें भरी होती है, जिसके कारण यहाँ पर, ठीक है, ये मतलब अगर इसमें सामान्यतः ऑक्सीजन गैस होता तो ये जल जाता है ये उपकरण, ठीक है। लेकिन यहाँ पर अक्रिय गैसें भर दी जाती है, जिसके कारण ये उपकरण आपका यथावत बना रहता है। और इसी प्रभाव को अर्थात विद्युत धारा के माध्यम से जो उष्मा प्रभाव है, ठीक, जो कि हमको यहाँ पर किस रूप में दिख रहा है, विद्युत बल्ब के रूप में प्रकाश निकल रही है, लेकिन यहाँ उष्मा का भी, ठीक है, आपका सोर्स बन रहा है। चलिए अब हम आगे जाके देख लेते हैं, ठीक है। तीसरा हमारा सिलेबस का जो सबसे अंतिम पॉइंट है वो हमारा फ्यूज। ये इसी कंसेप्ट पे आधारित है। कभी-कभी क्या होता है, ठीक, जब बहुत ज़्यादा अमाउंट में इलेक्ट्रिक आता है या इलेक्ट्रिक को वोल्ट में नापते हैं, ज़्यादा मात्रा में ज़्यादा वोल्टेज का आपका करंट आ गया, उससे क्या होता है हमारे घर में शॉर्ट सर्किट हो जाते हैं, बहुत सारे उपकरण जो है, ठीक है, काम करना बंद कर देते हैं या जल जाते हैं, ठीक है। ये इस प्रकार की चीज़ें होती रहती हैं, ठीक, वोल्टेज में फ्लक्चुएशन के कारण, ठीक है, इस प्रकार की चीज़ें दैनिक जीवन में देखने को मिलता है। और इसी चीज़ से बचने के लिए फ्यूज़ का यूज़ किया जाता है, ठीक। अर्थात आपके घर में जो विद्युत परिपथ है, जैसे ये आपका खंभे से लाइन, ये खंबा है, ठीक, इस खंभे से एक तार आपके घर में आया इस प्रकार से, ये आपका घर है और घर में मान लीजिए ये टीवी है, ठीक है, आपका यहाँ जो मीटर लगा है इस मीटर से ये टीवी में कनेक्शन है। जैसे ही वोल्टेज में परिवर्तन होगा आपके टीवी में इसका विपरीत प्रभाव पड़ेगा, शॉर्ट सर्किट होगा, पूरा सर्किट खराब हो जाएगा। अब समझिए इस चीज़ को, एक तार, मतलब फ्यूज क्या होता है, एक ऐसा तार होता है, ठीक है, जिसमें, ठीक है, क्या होना चाहिए, हम जिसे सामान्यतः फ्यूज तार कहते हैं, यह एक, ठीक, सर्किट प्रोटेक्टर का काम करता है। अर्थात इस सर्किट में हम मान लीजिए चाहे यहाँ पर हम इस फ्यूज़ को लगा दें, तो इस फ्यूज़ में क्या होता है, जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं ये फ्यूज़ लगा दें, यहाँ पर एक प्रकार का तार है, इस प्रकार से फोल्ड रहेगा, ठीक है, पतला सा तार लगाएंगे, ज़्यादा मोटा तार नहीं लगाएंगे। अब जैसे ही ठीक इसके माध्यम से करंट आगे जाएगा, ठीक, तो उष्मा का प्रभाव होता है, यानी ठीक विद्युत का उष्मीय प्रभाव के कारण ये क्या होगा, ज़्यादा मात्रा में करंट आया तो ये डिफ्यूज है, गल जाएगा, और गलने के कारण ये जो सर्किट है ये कंप्लीट नहीं होगा, विद्युत धारा आगे नहीं बहेगी, ठीक, इसके कारण आपके जो इलेक्ट्रॉनिक अप्लायंसेस है वो बच जाते हैं। कहने का तात्पर्य है इस फ्यूज़ में हम उस प्रकार के पतला सा तार लगाते हैं, ठीक, जिसकी प्रतिरोधकता कम होती है, ठीक, जैसे ही विद्युत बढ़ जाता है यानी वोल्टेज बढ़ जाता है, ठीक, ज़्यादा मात्रा में करंट आएगा, जिसके कारण ये जो तार है यहीं पर गल के टूट जाएगा या कट जाएगा, ठीक, जिसके कारण सर्किट पूरा नहीं होगा और आगे विद्युत का प्रवाह नहीं होगा। और यही उदाहरण है आपका विद्युत के उष्मीय प्रभाव का। ध्यान रखिएगा, यह भी उष्मा का प्रभाव है, उष्मा के प्रभाव के कारण सर्किट पूरा नहीं हो पा रहा है। अब समझिए कि यह तार जो है तांबे का, लेड का, ठीक है, या तीनों के मतलब यह मिश्र धातु का भी बना हो सकता है, इसका गलनांक जो है कम होता है, इसलिए ये गल कर टूट जाते हैं और सर्किट में तेज धारा नहीं बह पाती, जिसके कारण हमारे घर के जो इलेक्ट्रिक अप्लायंसेज हैं, ठीक, वो ठीक से काम करते हैं या नहीं जलते हैं, ठीक। तो ये हमारे सिलेबस के अकॉर्डिंग हमने, ठीक, इन सारे चीज़ों का यहाँ पर देख लिया। आशा करता हूँ कि ये सारे चीज़ें आपको समझ में आ गई होंगी और इसी के हिसाब से आप अपने क्वेश्चन पेपर को बनाइएगा, ठीक। इसी के साथ मतलब मैं आपको शुभकामनाएँ देता हूँ कि आपका ये जो आप तैयारी कर रहे हैं, ठीक, ये तैयारी में आप सफलता प्राप्त करें। फिर हम अब आपको अगले वीडियो में मिलूंगा, तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार।